या देवी सर्वभूतेषु माँ कात्यायनी रूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ॐ दुम दुर्गाय नमः। जय माता रानी। आज नवरात्रि पर्व का छठा दिन है और आज के दिन माँ दुर्गा की छठी शक्ति यानी कि माँ कात्यायनी की पूजा की जाएगी। माँ कात्यायनी की पूजा करने से बड़ी ही आसानी से मनुष्य को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष ये चारों ही फल प्राप्त हो जाते हैं। साथ ही साधक के रोग, शोक, संताप और भय नष्ट होते हैं। माता रानी अपने भक्त को समस्त प्रकार के दुखों से दूर रखती है, साथ ही उन्हें परम पद प्रदान करती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको maa katyayani ki katha सुनाऊंगी। उससे पहले माता रानी के एक भक्त ब्राह्मण सत्यव्रत की कथा सुनिए। एक बार की बात है, एक ब्राह्मण था। उस ब्राह्मण का नाम देवदत्त था। वह ब्राह्मण कौशल देश में रहता था। उस ब्राह्मण को कोई भी संतान नहीं थी और इस कारण से वह बहुत दुखी रहता था। संतान प्राप्ति के उद्देश्य से देवदत्त ब्राह्मण ने पुत्रेष्टि यज्ञ करने का निर्णय लिया और एक दिन वह नदी के किनारे पहुंचा और नदी के तट पर एक उत्तम यज्ञ कुंड बनवाया। उस यज्ञ में उस ब्राह्मण ने होता आदि का स्थान वेद जानने वाले ब्राह्मणों को दिया। सामवेद के ज्ञाता ऋषि गोभिल लय के साथ सामवेद की ऋचाओं का गायन कर रहे थे। मंत्र के बार-बार उच्चारण के कारण उन ऋषि की सांस फूल रही थी और मंत्र उच्चारण में उनकी लय गड़बड़ा रही थी। इस कारण ब्राह्मण देवदत्त को बहुत क्रोध आया और उन्होंने ऋषि गोभिल को अपशब्द कहकर अपमानित किया। देवदत्त ने ऋषि से कहा कि हे मुनिवर, आप बड़े मूर्ख हैं। मैं पुत्र नहीं होने के कारण दुख से मुक्ति पाने के लिए बड़ी ही कठिनाई से यह यज्ञ कर रहा हूँ और आप स्वर बिगाड़कर इस यज्ञ में विघ्न डाल रहे हैं। यह सुनकर ऋषि गोभिल को बड़ा क्रोध आया और उसने देवदत्त को श्राप दे दिया और कहा कि देवदत्त, तुम्हें गूंगा और मूर्ख पुत्र प्राप्त होगा तथा वह भी सनकीपन से भरा हुआ होगा। सभी प्राणियों के शरीर में श्वास आती और जाती रहती है। इन श्वास पर किसी भी प्राणी का कोई नियंत्रण नहीं है। जप में जो विघ्न उत्पन्न हुआ है उसमें मेरा कोई दोष नहीं है। यह श्राप सुनकर देवदत्त ऋषि गोभिल से भयभीत हो गया और उसने मुनि से कहा कि हे मुनिवर, पहले से ही मैं पुत्र नहीं होने के कारण बहुत दुखी हूँ और अब आपने मुझे श्राप दे दिया है कि मुझे मूर्ख पुत्र प्राप्त होगा। हे ऋषिवर, ऐसा कहा जाता है कि मूर्ख पुत्र होने से अच्छा है कि पुत्र न हो, क्योंकि मूर्ख पुत्र हमेशा ही अपमान का कारण बनता है।
वह संसार में माता और पिता को अपमानित कराता है। वह पुत्र परिवार में केवल बोझ बनकर ही रह जाता है। मैंने अपने कष्ट के निवारण के लिए यह यज्ञ किया था, लेकिन मेरी पीड़ा दूर होने की बजाय मुझे इससे और भी अधिक भयंकर श्राप मिला है। हे मुनिवर, आप मुझ पर कृपा कीजिए और मुझे इस श्राप से मुक्ति का उपाय बताइए। इतना कहकर देवदत्त गोभिल मुनि के चरणों में गिर पड़ा। साधु पुरुषों को शीघ्र ही क्रोध शांत हो जाता है। देवदत्त की यह वाणी सुनकर उस साधु का हृदय द्रवित हो गया और उन्होंने देवदत्त से कहा कि देवदत्त, तुम्हारा पुत्र मूर्ख होगा और कुछ समय के बाद वह पुनः बुद्धिमान हो जाएगा। मेरा ऐसा वचन है और मेरा वचन अवश्य ही सिद्ध होगा। मुनि के इस प्रकार के वचन सुनकर देवदत्त बहुत प्रसन्न हुआ। उसके चेहरे पर मुस्कान फैल गई और उसने यज्ञ में अंतिम आहुति दी और यज्ञ को पूर्ण किया। तत्पश्चात सभी ऋषिगण विदा होकर अपने अपने स्थान पर चले गए। कुछ महीनों के बाद देवदत्त की स्त्री गर्भवती हुई और उसने समय के अनुसार एक पुत्र को जन्म दिया। पुत्र के जन्म से देवदत्त बहुत प्रसन्न हुआ। कुछ वर्षों के बाद देवदत्त ने अपने पुत्र को मंत्रों की शिक्षा देने का कार्य प्रारंभ किया, परंतु उसका पुत्र एक भी मंत्र उच्चारण नहीं कर पाता था। यह सब गोबिल मुनि के श्राप का प्रभाव था। कई वर्षों के पश्चात भी वह बालक एक भी मंत्र नहीं सीख सका और यह बात चारों ओर फैल गई कि देवदत्त का यह पुत्र जिसका नाम उत्थय है, वह बहुत बड़ा मूर्ख है और वह देवदत्त के नाम को कलंकित करने वाला है। सभी लोगों की ये बातें सुनकर देवदत्त और उसकी पत्नी बहुत दुखी रहते। वे दोनों ही अपने पुत्र को श्राप देने लगे। इस कारण उनका पुत्र उत्थय बहुत दुखी हुआ और उसके मन में वैराग्य उत्पन्न हो गया। अपने माता और पिता साथ ही सभी लोगों से ऐसे दुख भरे वचन सुनकर उत्थय नाम का वह ब्राह्मण अपना घर छोड़कर एक घने जंगल में चला गया और वहां पर जाकर उसने एक कुटिया बनाई और कुटिया में निवास करने लगा। वहां पर जंगल में जो कुछ भी उसे मिल जाता वह उसे खा पी कर अपना जीवन व्यतीत करता था। वह सोचता था कि मेरा यह जीवन तो व्यर्थ चला गया और किसी तरह मुझे यहाँ रहकर समय बिताना चाहिए और अपनी मृत्यु की प्रतीक्षा करनी चाहिए। वह ब्राह्मण कभी भी झूठ नहीं बोलता था। उसने एक नियम बनाया हुआ था कि वह कभी भी झूठ नहीं बोलेगा। इसीलिए उत्थय को आसपास के सभी आदिवासियों के बीच सत्यव्रत के नाम से जाना जाने लगा। सत्यव्रत बहुत दयालु था। वह कभी भी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता था और ना ही वह कभी भी किसी का बुरा चाहता था।
वह ऋषि के श्राप के कारण उस जंगल में रहकर किसी तरह अपने भाग्य को जी रहा था। एक दिन एक शिकारी शिकार खेलने के लिए उस जंगल में आया और उसने अपने बाणों से एक सुअर को घायल कर दिया। सुअर खून से लथपथ हो गया और मुनि के आश्रम के सामने से जाकर झाड़ियों में छिप गया। कुछ समय के बाद जब शिकारी सत्यव्रत मुनि के पास आया और उनसे पूछा कि हे मुनिवर, क्या आपने किसी सुअर को इधर आते हुए देखा है? शिकारी जानता था कि सत्यव्रत कभी भी झूठ नहीं बोलते और ना ही वे किसी को धोखा देते हैं। शिकारी ने कहा कि ब्राह्मण सत्यव्रत, मैं यह शिकार का कार्य अपनी पत्नी और बेटों के भोजन के लिए कर रहा हूँ। शिकार करना और परिवार का पेट भरना मेरा कार्य है। शिकारी की ये बात सुनकर सत्यव्रत ने मन ही मन सोचा कि यदि मैं इस शिकारी को बता दूं कि उस झाड़ी में सुअर छिपा है तो निश्चय ही शिकारी उस सुअर को मार देगा और इस प्रकार सुअर के प्राण चले जाएंगे। और यदि मैं इस शिकारी से झूठ बोलूंगा तो मेरा सत्य कहने का संकल्प टूट जाएगा। कहते हैं कि यदि किसी के प्राण बचाने के लिए झूठ बोला जाए तो वह झूठ झूठ नहीं माना जाता। परंतु अब मैं क्या करूं, किस प्रकार से मैं सुअर के प्राणों को बचाऊं और किस प्रकार से मेरा व्रत भी नहीं टूटे। किसी प्रकार से मैं इस शिकारी को यहाँ से भगा दूं। इतना सोचने के पश्चात भी वह ब्राह्मण किसी निर्णय पर नहीं पहुंच पाया। सत्यव्रत ब्राह्मण ने जब रक्त से लथपथ सुअर को देखा तो उसने माता रानी के बीज मंत्र का उच्चारण किया। उस बीज मंत्र में ये शब्द कहा था, यह महासरस्वती के वैराग्य का मंत्र होता है। जो ये है, यह सुनकर माता रानी बहुत प्रसन्न हुई और ब्राह्मण सत्यव्रत को ज्ञानी बना दिया। इसके बाद वह ब्राह्मण बहुत ही बुद्धिमान हो गया और ब्राह्मण सत्यव्रत शिकारी से बोला कि जो आंखें देखती है वे बोलती नहीं है और जो जीभ बोलती है उसने कुछ नहीं देखा। तू मुझसे बार बार क्यों पूछ रहा है, यहाँ से चला जा, कुछ मत पूछ। ब्राह्मण सत्यव्रत के ये वचन सुनकर शिकारी सुअर पाने की इच्छा छोड़कर वहां से चला गया। इस प्रकार देवी माँ की कृपा से देवी माँ के बीज मंत्रों के जाप के प्रभाव से उस ब्राह्मण को अपनी मूर्खता से छुटकारा मिल गया और उसने उचित समय पर उचित युक्ति ढूंढकर दोनों प्रकार से स्वयं की और सुअर की रक्षा की। वह ब्राह्मण धीरे धीरे दूसरा वाल्मीकि बन गया। देवी के वाग्बीज मंत्र के जाप से सत्यव्रत ब्राह्मण के बुद्धिमान होने की कथा मनुष्य को सभी प्रकार के पापों से मुक्ति दिलाती है। आदि शक्ति जगदम्बा के प्रति भक्ति प्रदान करती है तथा उनमें अपार श्रद्धा भी जागृत करती है। बोलो जय माँ अम्बे, जय जगदम्बे, जय काली खप्पर वाली।
अब आप सुनिए माँ कात्यायनी की पुण्य फलदायिनी कथा। पुराणों के अनुसार कत नाम के एक प्रसिद्ध महर्षि हुआ करते थे। उनके पुत्र का नाम ऋषि कात्य था। आगे जाकर ऋषि कात्य के गोत्र में महर्षि कात्यायन का जन्म हुआ और महर्षि कात्यायन अपनी तपस्या के कारण विश्व प्रसिद्ध हुए। ऋषि कात्यायन के कोई पुत्र या पुत्री नहीं थी। उनकी इच्छा थी कि माता रानी उनके घर पर पुत्री के रूप में जन्म ले। इसीलिए कात्यायन ऋषि ने कई वर्षों तक देवी भगवती की कठोर तपस्या की। ऋषि कात्यायन की ऐसी कठोर तपस्या से देवी प्रसन्न हुई और देवी भगवती ने उनकी इच्छा का मान रखा और उनके घर पर जन्म लिया। ऋषि कात्यायन की पुत्री होने के कारण ही देवी भगवती देवी कात्यायनी कहलाई। महर्षि कात्यायन ने बड़े ही प्रेम से देवी कात्यायनी का पालन पोषण किया। कुछ समय के कुछ समय के पश्चात पृथ्वी पर दुराचारी महिषासुर का उपद्रव सारी सीमाएं लांघ रहा था। महिषासुर को ये वरदान मिला हुआ था कि कोई भी पुरुष कभी भी उसे पराजित नहीं कर पाएगा और उसका अंत भी नहीं कर पाएगा। इसीलिए उसको किसी का भी डर नहीं था और देखते ही देखते उसने देवलोक पर भी अपना कब्जा जमा लिया। तब भगवान विष्णु, प्रजापति ब्रह्मा और देवाधिदेव महादेव ने उसका विनाश करने के लिए अपने अपने तेज को मिलाकर एक देवी को उत्पन्न किया। वे देवी ही माँ भगवती जगदम्बा थी। महर्षि कात्यायन ने ही इन देवी की सर्वप्रथम विधिवत रूप से पूजा की थी, इसीलिए देवी को कात्यायनी के नाम से जाना जाता है। वहीं देवी कात्यायनी की एक अन्य कथा के अनुसार देवी की उत्पत्ति महर्षि कात्यायन के यहाँ पर अश्विन महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को हुई थी। इसके बाद महर्षि ने शुक्ल पक्ष की सप्तमी, अष्टमी और नवमी तक देवी की अपने आश्रम में विधिवत पूजा अर्चना की और दशमी के दिन देवी के इस स्वरूप ने महिषासुर का वध किया। यही कारण है कि देवी के इस स्वरूप को देवी कात्यायनी के नाम से जाना जाने लगा है। महिषासुर का अंत करने के कारण देवी का एक नाम महिषासुर मर्दिनी भी पड़ा। साथ ही दुर्गा देवी का यह स्वरूप अमोघ फलदायिनी है। ब्रज की गोपियों ने करुणावतार श्री कृष्ण को अपने पति के रूप में पाने के लिए कालिंदी यमुना जी के किनारे पर देवी कात्यायनी की ही आराधना की थी। इसी कारण वर्तमान में भी देवी कात्यायनी समस्त ब्रजमंडल की अधिष्ठात्री देवी के रूप में प्रतिष्ठित है। वहीं स्कंद पुराण में देवी कात्यायनी के बारे में उल्लेख मिलता है कि इनकी उत्पत्ति परमेश्वर के सांसारिक क्रोध से हुई थी। नवरात्रि के छठवें दिन देवी दुर्गा के इन स्वरूप की पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि देवी कात्यायनी की पूजा में लाल और सफ़ेद रंग के कपड़े पहनना बहुत ही शुभ होता है। साथ ही माँ कात्यायनी के चरणों में अपना सब कुछ समर्पित करते हुए उनकी आराधना करने वाले भक्त उनके दर्शन पाते हैं।
देवी के इन स्वरूप की पूजा करने से भक्तों में एक अद्भुत ही शक्ति का संचार होता है। देवी कात्यायनी का ध्यान गोधूली वेला में किया जाना चाहिए। माँ कात्यायनी का गुण शोध कार्य का है, इसीलिए इस वैज्ञानिक युग में माता कात्यायनी का महत्व सर्वाधिक होता है। इनकी कृपा से ही जो सारे कार्य पूर्ण हो जाते हैं। माता रानी वैद्यनाथ नामक स्थान पर प्रकट होकर पूजी गई थी। माँ कात्यायनी अमोघ फलदायिनी है। इनका स्वरूप अत्यंत ही भव्य और दिव्य है। ये स्वर्ण के समान चमकीली और भास्वर है। इनकी चार भुजाएं हैं। दाईं तरफ का ऊपर वाला हाथ अभय मुद्रा में है तथा नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में है। माँ के बाईं तरफ के ऊपर वाले हाथ में तलवार और नीचे वाले हाथ में कमल का फूल सुशोभित होता है। माता रानी का वाहन सिंह है। इनकी उपासना और आराधना से भक्तों को बड़ी ही आसानी से चारों पुरुषार्थ यानी कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है और मनुष्य के रोग, शोक, संताप और भय जैसे दुर्गुण नष्ट हो जाते हैं। जन्मों के समस्त पाप को नष्ट करने के लिए माता रानी की उपासना अवश्य ही करनी चाहिए। देवी कात्यायनी की उपासना करने से मनुष्य को परम पद की प्राप्ति होती है। साथ ही माँ कात्यायनी की पूजा करने से अविवाहित लड़कियों को मनचाहा पति मिलता है और माँ कात्यायनी की आराधना से बृहस्पति ग्रह मजबूत होता है। माँ कात्यायनी अपने भक्तों को सफलता, प्रसिद्धि और समृद्धि का आशीर्वाद प्रदान करती है। हे माता रानी, अपने सभी भक्तों पर अपनी कृपा दृष्टि बनाकर रखना। जय माँ कात्यायनी, जय माँ दुर्गा, जय भवानी। अब आप सुनिए श्री दुर्गा चालीसा का पाठ। आइए शुरू करते हैं। नमो नमो दुर्गे सुख करणी, नमो नमो अम्बे दुख हरणी। निरंकार है ज्योति तुम्हारी, तीहु लोक फैली उजियारी। शशि ललाट मुख महाविशाला, नेत्रलाल भ्रकुटी विकराला। रूप मातु को अधिक सुहावे, दर्श करत जन अति सुख पावे। तुम संसार शक्ति ले कीना, पालन हेतु अन्न धन दीना। अन्नपूर्णा हुई जगबाला, तुम ही आदि सुंदरी बाला। प्रलय काल सब नासन हारी, तुम गौरी शिव शंकर प्यारी। शिव योगी तुमरे गुण गावे, ब्रह्मा विष्णु तुम्हें नित धावे। रूप सरस्वती को तुम धारा, दे सद्बुद्धि ऋषि मुनि भारा। धरो रूप नरसिंह को अम्बा, प्रकट भई फाड़ कर खम्बा। रक्षा करी प्रहलाद बचायो, हिरण्याक्ष को स्वर्ग पठायो। लक्ष्मी रूप धरो जग माही, श्री नारायण अंग समाही। क्षीर सिंधु में करत विलासा, दया सिंधु दीजे मन आसा। हिंगलाज में तुम ही भवानी, महिमा अमित न जात बखानी। मातंगी अरु धूमावती माता, भुवनेश्वरी बंगला सुखदाता।
श्री भैरव तारा जगतारिणी, छिन्न भाल भव दुख निवारिणी। के हरिवाहन सोह भवानी, लांगुर वीर चलत अगवानी। कर में खपर खड़ग विराजे, जाको देख काल डर भाजे। सोहे अस्त्र और त्रिशूला, जात उठत शत्रु ही शूला। नगर कोट में तुम ही विराजत, तीहु लोक में डंका बाजत। शुंभ निशुंभ दानव तुम मारे, रक्त बीज शंखन संहार। महिषासुर नृप अति अभिमानी, जेहि अगभार मही अकुलानी। रूप कराल कालिका धारा, सेन सहित तुम तिहि सहारा। परिगाढ़ संतन पर जब जब भई सहाय मातु तुम तब तब। अमरपुरी अरु बासव लोका, तब महिमा सब रहे अशोका। ज्वाला में है ज्योति तुम्हारी, तुम्हें सदा पूजे नर नारी। प्रेम भक्ति से जो जस गावे, दुख दरिद्र निकट नहीं आवे। धावे तुम्हें जो नर मन लाई, जन्म मरण ताको छुट जाई। जोगी सुर मुनि कहत पुकारी, योग न हो बिन शक्ति तुम्हारी। शंकर अचरज तप कीनो, काम अरु क्रोध जीत सब लीनो। निस दिन ध्यान धरो शंकर को, काहू काल नहीं सुमिरो तुमको। शक्ति रूप को मरम न पायो, शक्ति गई तब मन पछतायो। शरणागत हुई कीर्ति बखानी, जय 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 जगदम्ब भवानी। भई प्रसन्न आदि जगदम्बा, दई शक्ति नहीं कीन विलंबा। मोकु मातु कष्ट अति घेरा, तुम बिन कौन हरे दुख मेरा। आशा तृष्णा निपट सतावे, मोह मदादिक सब बिनशावे। शत्रुनाश कीजे महारानी, सुमिरो इक चित तुम ही भवानी। कृपा करू हे मातु दयाला, रिद्धि सिद्धि दे करऊँ निहाला। जब लग जीऊँ दया फल पाऊँ, तुमरो यश मैं सदा सुनाऊँ। श्री दुर्गा चालीसा जो कोई गावे, सब सुख भोग परम पद पावे। देवी दास शरण निज जानी, कृपा करो जगदम्ब भवानी। बोलो अम्बे मात की जय। ये थी आज की कथाएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को अपने दोस्तों व रिश्तेदारों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें।